स्टूडेंट्स देखते हैं question number nine, reduce the following matrix into their normal form and find the rank. निम्नलिखित आव्यूहों का प्रसामान्य रूप में समानयन कीजिए तथा उसकी जाति ज्ञात कीजिए। इस मैट्रिक्स में हम पहले प्रसामान्य रूप में समानयन करेंगे और उसके बाद उसकी रैंक फाइंड करेंगे। प्रसामान्य रूप में कैसे रिड्यूस करेंगे, सबसे पहले यहाँ वन लेकर के आएंगे, फिर इसके नीचे ज़ीरो, इसके नीचे ज़ीरो, रो ऑपरेशन अप्लाई करके, फिर इधर ज़ीरो, इधर ज़ीरो, इधर ज़ीरो लेकर के आएंगे, कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करके, कॉलम और रो ऑपरेशन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ वन आ रहा है तो वन लेकर के आएंगे, नहीं आ रहा है तब भी वन लेकर के आएंगे, फिर नीचे ज़ीरो, इधर ज़ीरो, इधर ज़ीरो, फिर यहाँ वन लेकर के आएंगे और इधर ज़ीरो लेकर के आएंगे। ये होता है प्रसामान्य रूप, नॉर्मल फॉर्म। करते हैं क्वेश्चन ए। यहाँ वन है ऑलरेडी, ये वन की सहायता से थ्री को हम क्या करेंगे, ज़ीरो करेंगे। आर टू में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R two minus three into क्या कर दें, आर वन, थ्री से इंटू कर देंगे और इधर ला करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। One two zero minus one जो चेंज नहीं होगी उसको पहले लिख लीजिए। थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, थ्री से इंटू करेंगे सिक्स तो ये आ जाएगा minus two, one, three one ज़ा थ्री, माइनस थ्री और ये प्लस थ्री फाइव आ जाएगा यहाँ पर। इसमें टू से इंटू करेंगे, इधर ऐड कर देंगे। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three plus two into क्या कर दें, आर वन, टू से इंटू करेंगे, इधर ला करके ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। टू से इंटू करेंगे, टू टू ज़ा फोर, तो ये मिल जाएगा हमको फाइव, ये टू जे का त्यों रहेगा, टू वन ज़ा टू और फाइव माइनस टू हमको मिल जाएगा थ्री। तो वन के नीचे ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है। अब वन की सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, ये सी टू है, सी टू में सी टू माइनस क्या कर दे, two into C one, two से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो माइनस टू और फाइव ज्यों का त्यों रहेगा, ज़ीरो वन टू ज्यों का त्यों रहेगा। इसमें अप्लाई करते हैं सी फोर में, सी फोर और इधर ऐड कर देंगे सी वन को तो हमको मिल जाएगा ज़ीरो, इसको ऐड कर देंगे तो फाइव, इसको ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा हमको थ्री मिल जाएगा। देख रहे हैं वन के नीचे ज़ीरो ज़ीरो आ गया है, वन के साइड में भी ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है। यहाँ पर क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। वन कैसे आएगा, हम यदि यहाँ टू से इंटू कर दें, इधर ले जाके ऐड कर देंगे तो वन मिल जाएगा हमको। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री टू इंटू क्या कर दें, आर टू अब इधर ले जा करके ऐड कर देते हैं।
टू टू ज़ा फोर इधर ले जाके ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा हमको वन, टू वन ज़ा टू इधर ले जाके ऐड कर देंगे तो फोर मिल जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन और इसमें ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा थर्टीन। ये वन आ गया है, इसको ऊपर ले आते हैं, चेंज कर लेते हैं। Are to को आर थ्री के प्लेस पर ले जाते हैं और आर थ्री को are to के प्लेस पर ले आते हैं। One zero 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 one को ऊपर ले आते हैं, वन फोर और ये थर्टीन, माइनस टू वन और यहाँ पर आ जाएगा फाइव। ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो करेंगे, टू से इंटू कर देंगे और इधर ऐड कर देंगे। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three plus two into क्या कर दें, R one, sorry R two, one zero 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 one four thirteen, ये चेंज होने वाली नहीं है तो जो कहते हैं लिख लेंगे। टू से इंटू करेंगे, इधर ऐड कर देंगे तो ज़ीरो, फोर टू ज़ा एट और वन कितना आ जाएगा नाइन, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स और प्लस फाइव मिल जाएगा हमको थर्टी वन। ये वन आ चुका है, इसको ज़ीरो और इसको ज़ीरो बनाना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई कर लेंगे, C three, C three minus क्या कर देंगे सी टू, फोर से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फोर से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा हमको one zero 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 मिल जाएगा। ये वन और ज़ीरो ज्यों का त्यों रहेगा, फोर से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो और ये मिल जाएगा हमको नाइन। यहाँ पर भी अप्लाई करते हैं हम, थर्टीन से इंटू कर देंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four minus C two, thirteen से इंटू करके सी फोर में सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो और ये थर्टी वन। ये नाइन है, इसको वन लेकर के आना है, कैसे वन आ जाएगा ये, आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three into one by nine, one zero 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 one zero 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 zero, one by nine करेंगे तो वन आ जाएगा और ये थर्टी वन बाई क्या आ जाएगा नाइन। ये वन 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 आ चुका है, अब इसको क्या करना है, ज़ीरो करना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई कर लेंगे सी फोर में, सी फोर यहाँ क्या कर दें, थर्टी वन बाई नाइन से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थर्टी वन बाई नाइन से इंटू करेंगे किसमें, सी थ्री में, one zero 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 one zero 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 one zero zero, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो। इस प्रकार से हम देख रहे हैं नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस हो चुकी है और रैंक भी हम आ चुका है। Rank of matrix A is equal to three. Next question nine का बी, ये वन है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो करना है। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, <clears throat> टू से इंटू कर देंगे और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। R two minus two into क्या कर देंगे, R one, one two minus one और ये थ्री। टू से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा ज़ीरो। टू से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो। टू से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस फोर और प्लस टू मिल जाएगा तो माइनस टू मिल जाएगा। थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन में सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वन मिल जाएगा। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, सिंपली आर वन को ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो। ऐड कर देंगे तो ज़ीरो, माइनस वन और माइनस वन को ऐड कर देंगे तो माइनस टू आ जाएगा, माइनस टू और थ्री को ऐड कर देंगे तो वन आ जाएगा। अब क्या करें, अब हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ टू सी इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी टू में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी टू टू इंटू क्या कर दें, C one, one zero zero, two से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो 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 मिल जाएगा। इसको, इसको और इसको ऐड कर देते हैं। सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C three plus C one कर लेते हैं, ऐड कर देंगे तो zero zero sorry minus two और ये माइनस टू मिल जाएगा। इसमें थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर थ्री इंटू क्या सी वन, थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो वन वन मिल जाएगा। इस प्रकार से देख रहे हैं वन के नीचे ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है, वन के साइड में भी ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है। अब यहाँ पर ये जो सेम सेम है तो पहले ये आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई कर लेते हैं, आर थ्री और माइनस क्या कर दें आर टू, इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। One zero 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 minus two minus one plus one, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। अब ये जो माइनस टू है इसको हमको वन लेकर के आना है। वन कैसे आएगा, ऑपरेशन अप्लाई कर देते हैं are to में, are two into क्या कर दें माइनस वन बाई टू से इंटू कर लेते हैं तो one zero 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 ये आ जाएगा वन और ये आ जाएगा minus one by two zero zero zero. Minus one by two को ज़ीरो बनाना है, क्या करेंगे सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर माइनस यहाँ वन बाई टू से इंटू कर लेंगे, वन बाई टू से इंटू कर लेंगे किसमें सी थ्री में, और इधर ले जा कर के क्या कर देंगे ऐड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा ज़ीरो।
ये मिल जाएगा ज़ीरो इस प्रकार से। यहाँ देख रहे हैं इसकी रैंक क्या हो जाएगी, rank of matrix A is equal to two. Two ये एक रो हो गया जिस जो कंप्लीट ज़ीरो नहीं है, और ये सेकेंड रो हो गया जो कंप्लीट ज़ीरो नहीं है, इसलिए इसकी रैंक क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। सी ये वन है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो करना है। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, are to to से इंटू कर देंगे, टू से इंटू करेंगे आर वन में और are to में सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन टू थ्री टू, तो हमको मिल जाएगा ज़ीरो। टू टू ज़ा फोर मिल जाएगा माइनस वन, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस वन, टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री। यही ऑपरेशन इसमें भी अप्लाई करेंगे। आर थ्री में R three minus two into क्या कर देंगे, आर वन, टू से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, टू टू ज़ा फोर माइनस वन, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस टू, टू टू ज़ा फोर, क्या मिल जाएगा हमको वन। अब इस वन की सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी टू में, टू सी इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टू सी इंटू करेंगे सी वन में और सी टू में सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, ये ज़ीरो आ जाएगा और minus one minus one. C three में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी थ्री, थ्री सी इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थ्री सी इंटू करेंगे सी वन में, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो zero minus one minus two. फिर ऑपरेशन टू से अप्लाई, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four minus two into क्या कर दें सी वन, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो माइनस थ्री और ये मिल जाएगा वन। इस प्रकार से देख रहे हैं वन के नीचे ज़ीरो आ चुका है, वन के साइड में भी ज़ीरो आ चुका है। यहाँ वन आना चाहिए बट माइनस वन है तो हम कर लेंगे R two, R two into क्या कर दें माइनस वन, ये are to है, are to one आ जाएगा, वन आ जाएगा और ये थ्री, नीचे माइनस वन माइनस टू और ये वन, ये वन है, इसको ज़ीरो करना है। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री प्लस क्या कर दें R two, one zero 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 add कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे तो ज़ीरो, इसको ऐड कर देंगे तो माइनस वन, इसको ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमको फोर मिल जाएगा।
वन आ चुका है इधर ज़ीरो, वन की सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी थ्री है, सी थ्री सब्ट्रैक्ट कर देते हैं minus C two, one zero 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 one zero subtract कर देंगे तो ज़ीरो और ये माइनस वन। अब थ्री से इंटू कर देंगे और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four minus three into क्या सी टू, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो और ये फोर ज्यों का त्यों रहेगा। ये भी वन है, ये भी वन है, अब ये माइनस वन है, इसको क्या बनाना है, वन बनाना है। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री इंटू क्या कर दें माइनस वन, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero zero zero, ये माइनस वन है, ये हो जाएगा प्लस वन, और फोर है, ये क्या मिल जाएगा हमको माइनस फोर। अब इस वन की सहायता से इसको ज़ीरो कर लेंगे। ये सी फोर है, सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर फोर से इंटू कर देंगे सी थ्री में और सी फोर में ले जा कर के क्या कर देंगे ऐड कर देंगे, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero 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 one zero zero, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो। इस प्रकार से नॉर्मल फॉर्म में हम रिड्यूस कर चुके हैं इस मैट्रिक्स को और हमारा रैंक भी आ चुका है। Rank of matrix A is equal to क्या थ्री। नेक्स्ट डी, नाइन का डी, ये वन है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो लाना है। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, are to three से इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थ्री से इंटू आर वन में करेंगे और are to में ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमको मिल जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री और इधर ज़ीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन ज़ीरो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व ज़ीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये मिल जाएगा हमको माइनस सिक्स, माइनस क्या मिल जाएगा हमको सिक्स। इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R three minus R one, तो मिल जाएगा ज़ीरो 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 और ये मिल जाएगा माइनस टू। फिर से ऑपरेशन अप्लाई करते हैं हम, इसको ज़ीरो करना है, इसको ज़ीरो करना है और इसको भी हमको ज़ीरो बनाना है। सी टू में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी टू थ्री सी इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थ्री सी इंटू करेंगे किसमें सी वन में और सी टू में सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो मिल जाएगा हमको one zero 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 zero. फिर से ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, फोर सी इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C three into four into C one, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो ज़ीरो और ये ज़ीरो। फिर थ्री सी इंटू करेंगे और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four into three into क्या सी वन, तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो माइनस सिक्स और माइनस टू।
अब देख रहे हैं कंप्लीट ज़ीरो मिल चुका है, ये माइनस सिक्स है, इसको हमको वन बनाना है। माइनस सिक्स को वन कैसे बनाएंगे, आर टू है, आर टू इंटू क्या कर देंगे, माइनस वन बाई सिक्स से इंटू कर, कर देंगे तो हमको मिल जाएगा one zero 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 zero. यहाँ माइनस वन बाई सिक्स से इंटू कर देंगे तो वन मिल जाएगा हमको। और साथ ही हम एक ऑपरेशन और अप्लाई करते हैं, आर थ्री, आर थ्री में भी हम माइनस वन बाई टू से क्या कर दें, इंटू कर दें, तो ये भी हमको क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। फिर आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री माइनस क्या कर दें, R two, one zero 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 one, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। इस प्रकार से हमारी रैंक आ चुकी है, rank of matrix A is equal to क्या, टू, टू इसकी रैंक आ चुकी है। ये ऐसा रो है जिसमें कंप्लीट ज़ीरो नहीं है और ये भी ऐसा रो है जिस जो कंप्लीट ज़ीरो नहीं है और इसमें कंप्लीट ज़ीरो है, इसकी रैंक क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर ई, ये ज़ीरो आ चुका है, ये फोर है, यहाँ टू से इंटू कर लेते हैं, इसको ज़ीरो बना लेते हैं। पहले आर टू में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R two minus two into क्या कर दें, R three, zero one two minus two, two से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, टू से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस टू, थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस सिक्स तो मिल जाएगा माइनस फोर, टू वन ज़ा टू और ये मिल जाएगा हमको फोर, और ये टू वन थ्री वन जो का त्यों रहेगा। इसको वन बनाना है, फिर ऊपर ले जाएंगे, पहले वन बना लेते हैं इसको। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री इंटू क्या कर दें, one by two, zero one two minus two, zero minus two minus four, four, ये वन हो जाएगा, ये वन बाई टू आ जाएगा, ये थ्री बाई टू मिल जाएगा, ये वन बाई टू मिल जाएगा। इसको ऊपर ले जाएंगे, रूल्स के आधार पर ये वन ऊपर रहना चाहिए। आर वन को आर थ्री के प्लेस पर ले जाते हैं और आर थ्री को आर वन के प्लेस पर ले आते हैं। One, one by two, three by two और वन बाई टू मिल जाएगा हमको। Zero minus two minus four और फोर, ज़ीरो वन Two minus two, zero minus two two, ठीक है। ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है। सी टू में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C two one by two से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। वन बाई टू से इंटू करेंगे किसमें, सी वन में और सी टू में ले जा करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो माइनस टू और वन। सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, सी थ्री अब थ्री बाई टू से इंटू कर देंगे, इधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। थ्री बाई टू से इंटू करेंगे सी वन में तो ये मिल जाएगा ज़ीरो माइनस फोर और ये टू। वन बाई टू से इंटू करेंगे, सी फोर में सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four one by two into क्या कर दें, सी वन, तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो फोर और ये माइनस टू। इस प्रकार से देख रहे हैं स्टूडेंट्स, यहाँ वन आ चुका है, नीचे ज़ीरो और वन के साइड में भी ज़ीरो। अब इसको वन बनाना है, वन कैसे बनेगा, आर टू में हम ऑपरेशन अप्लाई कर देते हैं, are two into क्या कर दें, minus one by two, one zero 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 zero, तो मिल जाएगा वन और ये मिल जाएगा टू, ये मिल जाएगा टू, वन टू और ये क्या माइनस टू। यहाँ माइनस वन बाई टू से इंटू करेंगे तो वन मिल जाएगा, माइनस वन बाई टू से इंटू करेंगे तो टू, यहाँ माइनस वन बाई टू से इंटू करेंगे तो माइनस टू मिल जाएगा। देख रहे हैं दोनों सेम है। R three, R three minus क्या कर दें, R two, one zero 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 one two और ये माइनस टू। इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये भी मिल जाएगा ज़ीरो। ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है। ये सी थ्री है, सी थ्री माइनस क्या कर दें, सी टू और टू से इंटू कर देंगे इधर और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। One zero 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 one zero, two से इंटू करेंगे इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, टू से इंटू करेंगे और इधर क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर प्लस क्या कर दें, टू इंटू सी टू, तो ये ज़ीरो मिल जाएगा, ये भी ज़ीरो मिल जाएगा। इस प्रकार से देख रहे हैं रैंक आ चुकी है। Rank of matrix A is equal to two आ चुकी है और नॉर्मल फॉर्म में हम रिड्यूस कर चुके हैं। एफ यहाँ वन आना चाहिए, वन नीचे है, चेंज कर लेते हैं हम आर थ्री को are to के प्लेस पर और are to को आर थ्री के प्लेस पर ले जाते हैं।
वन को ऊपर ले जाएँगे, माइनस वन को ऊपर ले जाएँगे, टू और zero, zero one three one, five को नीचे ले आते हैं, फाइव थ्री फोर्टीन और ये फाइव। ये वन आ चुका है, इसके नीचे ज़ीरो है। अब इसी की सहायता से इसको ज़ीरो बनाएँगे। फाइव से इंटू करेंगे, आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three minus five into क्या कर दें, R one, one minus one two zero, zero one three one, five से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, फाइव से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा एट, फाइव टू ज़ा टेन और माइनस टेन कर देंगे तो फोर और ये फाइव ज्यों का त्यों रहेगा। ये वन है, यहाँ ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो करना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे हम, ये सी टू है, सी टू माइनस इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो मिल जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, ऐड कर देंगे तो ज़ीरो वन एट। यहाँ ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी थ्री में, सी थ्री टू से इंटू करेंगे और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टू से इंटू करेंगे सी वन में तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो थ्री फोर और ज़ीरो वन फाइव, ज्यों का त्यों रहेगा। इस प्रकार से देख रहे हैं वन के नीचे ज़ीरो आ चुका है, वन के साइड में भी ज़ीरो आ चुका है। यहाँ वन है ऑलरेडी, वन की सहायता से इसको ज़ीरो करना है। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, आर थ्री यहाँ एट से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, एट से इंटू करेंगे are to में और आर थ्री में सब्ट्रैक्ट कर देंगे। One zero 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 one three one, eight से इंटू करेंगे, इधर इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, एट से इंटू करेंगे, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और फोर में इंटू कर माइनस कर देंगे तो मिल जाएगा हमको माइनस ट्वेंटी, एट वन ज़ा एट, फाइव माइनस एट तो मिल जाएगा हमको माइनस थ्री। ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो करना है, इसको ज़ीरो करना है। सी थ्री है ये, सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी थ्री थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थ्री से इंटू करेंगे सी टू में, one zero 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 one, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो और ये माइनस ट्वेंटी। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर सब्ट्रैक्ट कर देते हैं सिंपली माइनस सी टू, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो और ये माइनस थ्री। ये वन आ चुका है, ये भी वन आ चुका है, इसको हमको बनाना है वन, तो हम आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three into minus one by क्या ट्वेंटी, One zero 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 one zero zero zero, तो ये मिल जाएगा हमको वन आर थ्री में, तो यहाँ पर भी मिल जाएगा ज़ीरो ज़ीरो थ्री बाई क्या ट्वेंटी। वन की सहायता से इसको ज़ीरो कर लेंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C four minus three by twenty से इंटू कर लेंगे किसमें, सी थ्री में थ्री बाई ट्वेंटी से इंटू कर लेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। One zero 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 one zero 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 one और ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। इस प्रकार से नॉर्मल फॉर्म में ये रिड्यूस हो चुकी है और रैंक हमको मिल चुकी है, rank of matrix A is equal to three. Question number nine का जी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। थ्री है यहाँ, वन लाना है, कैसे वन आ जाएगा, इसको ऐड कर देंगे। आर वन में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R one plus R three add कर देंगे तो वन आ जाएगा, ऐड कर देंगे तो थर्टीन आ जाएगा, ये फाइव आ जाएगा, ऐड कर देंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा। Five thirteen minus one minus eleven minus two two four और ये माइनस एट। वन है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो लाना है, इसको भी ज़ीरो लाना है, कैसे आएगा, फाइव से इंटू कर देंगे। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R two minus five into क्या कर दें, R one, one thirteen five और माइनस थ्री, फाइव से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे थर्टीन में सिक्सटी फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा टू फाइव, फिफ्टी टू मिल जाएगा हमको। क्या मिल जाएगा, माइनस का फिफ्टी टू। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और माइनस वन और minus twenty five minus twenty six मिल जाएगा। थ्री फाइव ज़ा fifteen minus fifteen minus eleven और माइनस फिफ्टीन मिल जाएगा हमको minus twenty six. R three में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री टू से इंटू करेंगे आर वन में और इधर सब ऐड कर देंगे तो ये मिल जाएगा ज़ीरो, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स और इधर ऐड कर देंगे तो ट्वेंटी एट मिल जाएगा। फाइव टू ज़ा टेन और प्लस फोर्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस सिक्स और माइनस एट माइनस फोर्टीन, ये वन आ चुका है। इसकी सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है। कैसे ज़ीरो बनेगा, ये सी टू है, सी टू में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, थर्टीन से इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थर्टीन से इंटू सी वन में करेंगे और सी टू में ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे।
तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो माइनस फिफ्टी टू और ये ट्वेंटी एट। सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी थ्री फाइव से इंटू करेंगे इधर और इधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। फाइव से इंटू करेंगे सी वन में और सी थ्री में ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये मिल जाएगा ज़ीरो माइनस ट्वेंटी सिक्स और ये फोर्टीन। अब थ्री से इंटू करेंगे और इधर ले जाके ऐड कर देंगे। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, C four plus three into क्या कर दें, सी वन कर देते हैं तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो माइनस ट्वेंटी सिक्स और माइनस फोर्टीन। वन है, नीचे ज़ीरो आ गया, इधर भी ज़ीरो आ गया। अब ये फिफ्टी टू है, इसको क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। फिफ्टी टू है, इसको क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। तो हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर टू में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R two into minus one by fifty two कर लेते हैं तो हमको मिल जाएगा one zero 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 zero, ये मिल जाएगा वन और ये minus twenty six by fifty two minus में मिल जाएगा, minus twenty six by minus fifty two, thirteen two ज़ा और थर्टीन फोर ज़ा, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, ट्वेंटी सिक्स है, ठीक। तो ये मिल जाएगा हमको वन बाई टू, ये मिल जाएगा हमको वन बाई टू, ठीक। यहाँ पर भी मिल जाएगा हमको one by two, one by two मिल जाएगा हमको। ट्वेंटी एट, फोर्टीन और ये माइनस फोर्टीन। अब इस वन की सहायता से इसको ज़ीरो करना है, क्या करेंगे, ट्वेंटी एट से इंटू कर देंगे इधर। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R three minus twenty eight से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ट्वेंटी एट से इंटू किसमें करेंगे, आर टू में करेंगे और आर थ्री में सब्ट्रैक्ट कर देंगे। One zero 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 one, one by two, one by two, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो। ट्वेंटी एट से इंटू कर देंगे किसमें, वन बाई टू में, तो ये मिल जाएगा फोर्टीन और फोर्टीन फोर्टीन क्या हो जाएगा ये ज़ीरो। यहाँ पर one by two into twenty eight fourteen मिल जाएगा, ये माइनस फोर्टीन है और माइनस फोर्टीन कर देंगे तो ये मिल जाएगा हमको माइनस ट्वेंटी एट मिल जाएगा हमको।
ये वन है, इसको ज़ीरो करना है, इसको ज़ीरो करना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी थ्री में, सी थ्री यहाँ वन बाई टू से इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन बाई टू से इंटू कर देंगे सी टू में, one zero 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 one zero zero, तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो और ये ज़ीरो। सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर यहाँ पर भी वही ऑपरेशन अप्लाई करना पड़ेगा, one by two into C two, subtract कर देंगे तो ज़ीरो ज़ीरो और ये मिल जाएगा हमको minus twenty eight. Minus twenty eight को हमको वन लेकर के आना है। आर थ्री में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R three into minus one by twenty eight से इंटू कर लेते हैं, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero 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 zero, ये क्या मिल जाएगा हमको one. Rank of matrix A is equal to क्या मिल जाएगी हमको थ्री। नाइन का एच, ये सिक्स है, इसको पहले ज़ीरो कर लेते हैं, थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। आर वन में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R one minus three into क्या कर दें आर टू, are to में थ्री से इंटू कर लेते हैं, इधर सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। थ्री टू ज़ा सिक्स तो ये ज़ीरो आ जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री माइनस टू आ जाएगा, एट ज्यों का त्यों रहेगा, टू थ्री ज़ा सिक्स और ये मिल जाएगा हमको माइनस थ्री। फिर से एक ऑपरेशन अप्लाई कर लेते हैं, यहाँ टू से इंटू कर लेते हैं और इधर सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R three two into R two कर लेते हैं, टू से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टू वन ज़ीरो टू तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो, टू वन ज़ा टू माइनस टू ये मिल जाएगा माइनस थ्री, ये माइनस एट ज्यों का त्यों रहेगा, टू टू ज़ा फोर तो ये मिल जाएगा हमको माइनस सेवन मिल जाएगा हमको। अब ये टू है, इसको वन लेकर के आना है, are to में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, are two into क्या कर दे one by two, one by two से इंटू कर देते हैं तो वन आ जाएगा ये, और वन आ जाएगा। उसके बाद हम चेंज कर लेंगे are to को आर थ्री के प्लेस पर और आर थ्री को are to के प्लेस पर, तो ये वन आ जाएगा, यहाँ पर वन बाई टू आ जाएगा, ये ज़ीरो रहेगा और ये वन रहेगा। और इसको हम कहाँ पर ले गए हैं, आर वन के प्लेस पर ले गए हैं। इसको नीचे ले आते हैं, ज़ीरो माइनस टू एट और ये minus three, zero minus three minus eight minus seven अपने जगह पर है ज्यों का त्यों। यहाँ one by two one by two one by two से इंटू किए हैं और ऊपर में ले गए हैं, और ये ज्यों का त्यों है बट इसको हम नीचे में ले आए। ये वन आ चुका है, इसके नीचे भी ज़ीरो आ चुका है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो और इसको ज़ीरो बनाना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी टू में, सी टू माइनस क्या कर दें, सी वन, बट यहाँ वन बाई टू से इंटू कर देंगे और सब्ट्रैक्ट करेंगे, वन बाई टू से इंटू कर देंगे तो मिल जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, ये ज़ीरो हो जाएगा, minus two minus three zero eight minus eight, ये ज्यों का त्यों रहेगा। फिर से ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी फोर में, C four minus C one कर लेते हैं, डायरेक्ट माइनस कर लेते हैं तो ये ज़ीरो आ जाएगा, माइनस थ्री और ये माइनस सेवन, ये ज्यों का त्यों रहेगा। इस प्रकार से वन के नीचे ज़ीरो आ गया है, वन के साइड में भी ज़ीरो आ चुका है। ये माइनस टू है, इसको हमको क्या लेकर के आना है, वन लेकर के आना है, तो क्या कर दे, इसको ऐड कर देते हैं, सॉरी सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो वन आ जाएगा। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, are to minus क्या कर दें, R three, one zero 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 zero, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वन, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये सिक्सटीन, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस थ्री प्लस सेवन क्या मिल जाएगा हमको, फोर मिल जाएगा। ये minus three minus eight minus seven ज्यों का त्यों रहेगा। ये वन आ चुका है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो करना है। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री थ्री से इंटू कर देंगे और इधर क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे, थ्री से इंटू कर देंगे are to में और इधर क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। One zero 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 one sixteen और फोर, थ्री से इंटू करेंगे इधर ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट और माइनस एट ऐड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा फोर्टी। ये माइनस सेवन पहले से है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये मिल जाएगा हमको फाइव। ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो और इसको ज़ीरो करना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, सी थ्री में हम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, C three minus C two करेंगे, बट यहाँ सिक्सटीन से इंटू कर देंगे, सिक्सटीन से इंटू कर देंगे तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero, ये मिल जाएगा ज़ीरो, यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी। फिर ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, फोर से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सी फोर में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, C four C two into क्या कर दें फोर, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो और यहाँ पर आ जाएगा फाइव। अब ये जो फोर्टी है इसको हमको वन बनाना है। कैसे वन बनेगा ये, आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, R three into one by क्या कर दें फोर्टीन कर देते हैं, One zero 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 one zero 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 zero. यहाँ वन बाई फोर्टीन करेंगे तो वन, और यहाँ five into one by fourteen करेंगे तो फाइव वन ज़ा फाइव एट ज़ा, तो यहाँ पर आ जाएगा एट। अब इस एट को हमको ज़ीरो करना है। सी फोर है, सी फोर में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं। सी फोर इसमें एट से इंटू कर देंगे, एट इंटू सी थ्री और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो one zero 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 one zero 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 one zero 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 मिल जाएगा हमको। इस प्रकार से नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस हो चुकी है और rank of matrix A is equal to three आ चुकी है। नंबर नाइन का आई, यहाँ वन आना चाहिए, चेंज कर लेते हैं हम। Are to को आर वन के प्लेस पर और आर वन को are to के प्लेस पर ले जाते हैं। One two three, one two three और माइनस वन, इसको आर वन के प्लेस पर ले गए। Minus two minus one minus three minus one, इसको are to के प्लेस पर ले आए। One zero one one zero one one और माइनस वन, ये वन आ चुका है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो कर देंगे। Are to में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, are to to से इंटू कर देंगे, इधर ऐड कर देंगे, टू से इंटू करेंगे आर वन में और are to के साथ ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा वन टू थ्री और ये माइनस वन। ऐड कर देंगे तो ज़ीरो, टू टू ज़ा फोर और इधर ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा थ्री और टू वन ज़ा टू माइनस वन और माइनस टू मिल जाएगा हमको क्या, माइनस थ्री। ऐड करना है। आर थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, आर थ्री सब्ट्रैक्ट कर देंगे माइनस आर वन, तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो मिल जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस टू माइनस टू और वन प्लस वन मिल जाएगा टू। ये जो का त्यों रहेगा ज़ीरो वन वन और ये माइनस वन। वन के नीचे ज़ीरो ज़ीरो आ चुका है, वन के साइड इधर ज़ीरो इधर ज़ीरो इधर ज़ीरो लेकर के आना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, सी टू है ये, सी टू टू सी इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टू सी इंटू करेंगे सी वन में, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो थ्री माइनस टू और ये वन। सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी थ्री थ्री से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे, थ्री से इंटू करेंगे सी वन में तो मिल जाएगा ज़ीरो थ्री माइनस टू और वन। सिंपली इसको ऐड कर देते हैं सी फोर में, C four plus C one add कर देंगे तो ज़ीरो माइनस थ्री टू और माइनस वन मिल जाएगा हमको।
ये थ्री है, यहाँ टू है, इधर वन है, यहाँ क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। तो हम चेंज कर लेते हैं इसको। इसी में हम आर टू में हम R two into one by three कर लेते हैं तो ये वन आ जाएगा। One zero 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 zero. यहाँ वन बाई थ्री से इंटू करेंगे तो वन मिल जाएगा, वन बाई थ्री से इंटू करेंगे तो वन मिल जाएगा और यहाँ पर मिल जाएगा माइनस वन। साथ ही minus two minus two two है, इसको भी चेंज कर लेते हैं। आर थ्री में आर थ्री इंटू क्या कर दें, वन बाई टू से इंटू कर लेते हैं, माइनस वन बाई टू से, तो ये मिल जाएगा वन वन और ये मिल जाएगा हमको माइनस वन और ये है वन वन माइनस वन। अब हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, देख रहे हैं सभी सेम सेम है, तो हम आर फोर में ऑपरेशन अप्लाई करते हैं। पहले आर थ्री में कर लेते हैं, R three, R three minus क्या कर दें, R two, one zero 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 one one minus one. R three में ऑपरेशन अप्लाई करना है, डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट करना है तो ज़ीरो मिल जाएगा। आर फोर में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, R four minus R two, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये भी ज़ीरो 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 मिल जाएगा। ये वन आ चुका है, वन की सहायता से इसको ज़ीरो इसको ज़ीरो करना है। कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे हम, सी थ्री है ये, सी थ्री में सी थ्री माइनस क्या कर दें, C two, C three minus C two कर देते हैं। One zero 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 one zero zero, subtract कर देंगे तो ज़ीरो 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 मिल जाएगा। फिर एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी फोर में, सी फोर ऐड कर देंगे इसको, प्लस क्या कर दें सी टू, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। इस प्रकार से देख रहे हैं नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस हो चुकी है। सेकेंड ऑर्डर की आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमको मिल चुकी है। इसकी रैंक क्या हो जाएगी, rank of matrix A is equal to two.